गेम्स के मामले में अब तक कबड्डी सबसे पीछे रहा है। क्रिकेट, फुटबॉल और वॉलीबॉल जैसी गेम्स लोगों को काफ़ी समय से इंटरटेन कर रही हैं। अब तक हमको कबड्डी की बहुत कम गेम्स देखने को मिलती थी, परंतु अब कुछ गेम्स आई हैं और उनमें से सबसे बेस्ट है Pro Kabaddi Le Panga. तो चलिए इस वीडियो में करते हैं इस गेम का फुल रिव्यू और जानेंगे कि आखिर ये गेम कैसे एक टॉप गेम बन सकती है। यह गेम लॉन्च हुई थी 8 सितंबर 2020 को। यह स्टूडियो कंपनी की गेम है। हालांकि अभी तक इस गेम को कम ही एमबी की रखा गया है और इसमें कम ही फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस गेम को ओपन करें तो इसमें तीन मोड देखने को मिलते हैं, क्विक मैच, टूर्नामेंट और चैंपियनशिप, जिनमें से कि क्विक मैच ही अनलॉक है और बाकी दोनों को अनलॉक करने का कोई भी ऑप्शन नज़र नहीं आता। सेटिंग्स में भी ज़्यादा कुछ नहीं है, इसमें आप सिर्फ म्यूजिक ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए क्विक मैच में ही देखते हैं। तो इसमें हमको सिर्फ पाँच छः टीम्स ही देखने को मिलती हैं। बहुत से प्लेयर्स हैं, हालांकि रियल प्लेयर्स नहीं हैं, इनमें से आपको सात चुनने पड़ेंगे। तो आप किसी भी सात प्लेयर्स को चुन सकते हैं। कैटेगरीज में बांटा गया है रेडर्स, डिफेंडर्स और ऑलराउंडर्स। टॉस भी होता है और जो जीता वही सिकंदर। टॉस जीतने वाली टीम को पहले रेड करने का मौका मिलेगा। यहाँ से देखने में तो एकदम खूबसूरत लगता है। मैट भी Pro Kabaddi जैसा ही डिजाइन किया गया है। Killer machine versus power house. Killer machine के पास है दबंग दिल्ली की जर्सी, तो वहीं पर पावर हाउस के पास है बेंगलुरु बुल्स की जर्सी। देखने में गेम प्ले काफ़ी अच्छा लगता है, परंतु इसका गेम प्ले और ग्राफिक्स उतने अच्छे नहीं हैं। जिस भी डिफेंडर के ऊपर येलो निशान आता है आप उसको टच करके रेडर को पकड़वा सकते हैं। इस गेम में ऑल आउट होते ही एक हाफ खत्म हो जाता है। तो इसमें सिर्फ यही फीचर्स हैं, ज़्यादा फीचर्स देखने को नहीं मिलते। तो चलिए अब देख लेते हैं कि आखिर क्या बदलाव करके इस गेम को एक टॉप गेम बनाया जा सकता है। Number one, improve graphics and game play. इस गेम के ग्राफिक्स और गेम प्ले में इंप्रूवमेंट लानी चाहिए। जैसे कि हम इस गेम में देखते हैं कि अगर कोई डिफेंडर किसी रेडर को पकड़ता है तो उसके हाथ रेडर को टच होते नहीं दिखते, वह बहुत दूर होता है। तो इसको थोड़ा सा फिक्स करना चाहिए। Number two, speed of raider. Raider की स्पीड को इस गेम में बढ़ाना चाहिए। अभी तक रेडर की स्पीड बहुत ही स्लो है, जिसकी वजह से वो ईजिली पकड़ा जा सकता है। रेडर की स्पीड को थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए। इस गेम में टैकल करना काफ़ी ईजी है, परंतु रेड करना काफ़ी कठिन है। Number three, add real teams and players. इस गेम में अभी तक हमको सिर्फ पाँच छः टीम्स देखने को मिलती हैं और उनके भी नेम्स अलग हैं और प्लेयर्स भी अलग ही हैं। इसमें सभी बारह Pro Kabaddi टीम्स देखने को मिलनी चाहिए और प्लेयर्स के भी रियल नेम्स देखने को मिलने चाहिए। हालांकि इस गेम में अभी जर्सीज को जरूर ऐड किया गया है। Number four, pro kabaddi auction. Cricket games में आईपीएल ऑक्शन को काफ़ी अच्छी तवज्जो मिली, इसी वजह से Pro Kabaddi की इस गेम में भी पीकेएल ऑक्शन लाना चाहिए। हालांकि ये एक काफ़ी एडवांस्ड ऑप्शन है, इस फीचर का आना काफ़ी मुश्किल है। Number five, real commentary. हालांकि अभी तक हमको इस गेम में किसी भी तरह की कमेंट्री देखने को नहीं मिलती। अगर आप इसमें रियल कमेंट्री ऐड करेंगे तो इसकी तरफ लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। गेम में सुनील तनेजा और चंचा बनर्जी जैसे कमेंटेटर्स की कमेंट्री ऐड करनी चाहिए। Number six, DRS. DRS अब कबड्डी का भी एक अहम हिस्सा है। हमको क्रिकेट गेम्स में डीआरएस देखने को मिलते हैं और इस गेम में भी ऐड करना चाहिए। Number seven, add rules. इस गेम में अभी हमको ज़्यादा रूल्स देखने को नहीं मिलते। इसमें रूल्स ऐड करने चाहिए जैसे कि सुपर रेड या फिर सुपर टैकल। यहाँ तक कि अभी अंपायर भी सही इशारा नहीं करते, वो हमेशा बोनस पॉइंट का ही इशारा करते हैं।
इसके अलावा गेम में मैनुअल पोजीशंस भी ऐड करनी चाहिए। अगर ये फीचर्स इस गेम में ऐड कर दिए गए तो ये एक टॉप गेम बन सकती है। हालांकि अभी तक इस गेम को ज़्यादा रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिला। कबड्डी की गेम बनाना काफ़ी मुश्किल होता है, जिसकी वजह से अभी तक कबड्डी की ज़्यादा गेम्स देखने को नहीं मिलती और इन गेम्स को रिस्पॉन्स भी बहुत कम मिलता है। अभी तक मेकर्स इस गेम को यहाँ तक लेकर आए, ये भी काफ़ी बड़ी बात है। आशा करते हैं कि ये गेम आगे जाकर काफ़ी प्रसिद्ध हो। क्या आपको भी कबड्डी की गेम्स खेलना पसंद है? हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।